आज हम हेल्दी स्मूदी बनाने वाले हैं, उसमें डेट्स और एप्पल का हम यूज करने वाले हैं। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी ऐसी स्मूदी है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमें सेब को अच्छे से पहले वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद हमें उसको अच्छे से उसका छिलका हमें नहीं निकालना है। जब हम स्मूदी बनाते हैं तभी उसको सेब को काटें, पहले काट के ना रखें। यहाँ पे हमने पाँच छः डेट्स लिए हैं। डेट्स को भी हमें अच्छे से उसकी बी निकाल लेनी है और पिछला वाला हिस्सा भी हमें निकाल लेना है। कुछ चीज़ें हम स्मूदी बनाते वक्त डालेंगे। यहाँ पे हमें एक बाउल लेना है और बाउल में हमें कटे हुए सेब डाल देना है। इस तरह से हमें उसमें सेब ऐड कर देना है। खजूर का एक ऐसा फल है जिसमें एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा पाई जाती है। Iron, folate, protein, fibre, calcium, magnesium, vitamin B ऐसे छः जैसे पोषक तत्व इसमें भरपूर मात्रा में है। इससे कई तरह की बीमारियां दूर हो जाती है। यह टेस्टी भी होता है और मीठे स्वाद की वजह से लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। हमने इसमें काजू और बादाम भी ऐड कर दी है। दोस्तों, अगर आपको दही पसंद हो तो आप दही भी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे हमने दही नहीं ऐड किया है, यहाँ पे हमने दूध ऐड किया है। अब हम सारी चीज़ें मिक्स करके इसमें मिक्सी के जार में डाल देंगे। सेब के फायदे या गुण की बात करें तो इसे पोषक तत्वों का भंडार माना जाता है। सेब का सामान्य से लेकर गंभीर शारीरिक समस्याओं का इलाज करने की क्षमता रखता है। सेब के गुण आपको मधुमेह, हृदय रोग, अस्थमा और यहाँ तक कि कैंसर से बचाने का काम कर सकते हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रभाव भी पाए जाते हैं जो एक्सीडेंट और स्ट्रेस को कम कर शरीर को स्वस्थ रखने का काम करते हैं। सिर्फ सेहत ही नहीं बल्कि खूबसूरत त्वचा और स्वस्थ बालों के लिए भी सेब के फायदे बहुत हैं। आपने देखा दोस्तों, हमने सब चीज़ें मिक्सर के जार से बारीकी से पीस लिया और ठंडा करने के लिए आप फ्रिज में भी रख सकते हो या आइस क्यूब भी ग्लास में डाल सकते हो। ये स्मूदी सुबह लेनी चाहिए, रात को नहीं लेनी चाहिए। ये डाइट के लिए सुबह ही लेनी चाहिए। दोस्तों, अगर आप जिम जाते होंगे और जिम करने के बाद आपको ये ड्रिंक ज़रूर सेवन करना चाहिए। आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।